Jai Hind everyone. My name is Aditya and I welcome you all to this YouTube channel Study with AK. तो क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे, आप लोगों की पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही होगी। If you are watching this lecture for the first time then let me tell you that हमारी एक सीरीज चल रही है जिसके अंदर मैं आप लोगों को PHYSICAL GEOGRAPHY की बुक जो सविंद्र सिंह सर द्वारा लिखा गया है उसको चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ। अभी तक हम लोग चैप्टर 16 तक कवर कर चुके हैं और प्रेजेंट में हमारा चैप्टर 17 जो कि ड्रेनेज सिस्टम एंड पैटर्न्स के बारे में है। इसके अंदर लास्ट क्लास में हम लोगों ने ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है वो हम लोगों ने कवर कर लिया था। इस ड्रेनेज सिस्टम के अंदर बेसिकली हम लोगों ने रिवर सिस्टम से जो आपकी रिलेटेड डिफरेंट टर्मिनोलॉजी होती हैं उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। जैसे आपका ड्रेनेज क्या होता है, ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है, ड्रेनेज बेसिन क्या होता है, कैचमेंट एरिया क्या होता है, वाटर सेट क्या होता है। उसके बाद हम लोगों ने types of drainage system के बारे में पढ़ा था। उसके अंदर हम लोगों ने दो तरह की ड्रेनेज सिस्टम पढ़ी थी। पहला आपका सीक्वेंट ड्रेनेज सिस्टम और दूसरा आपका इनसीक्वेंट ड्रेनेज सिस्टम। सीक्वेंट के अंदर हम लोगों ने चार टाइप की ड्रेनेज सिस्टम के बारे में पढ़ा था। पहला था आपका कॉन्सिक्वेंट, उसके बाद था आपका ऑब्सिक्वेंट, फिर रिसिक्वेंट, फिर कॉन्सिक्वेंट ड्रेनेज सिस्टम। उसके बाद हम लोगों ने इनसीक्वेंट के अंदर दो तरह के ड्रेनेज सिस्टम पढ़े थे, एंटीसीडेंट एंड सुपर इम्पोज्ड। ठीक है, तो ये था आपका लास्ट क्लास के अंदर हम लोग क्या पढ़ा था। आज के क्लास के अंदर हम लोग ड्रेनेज पैटर्न के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके अंदर बेसिकली हम लोग ड्रेनेज पैटर्न क्या होता है और कौन-कौन से आपके ड्रेनेज पैटर्न होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो तैयार हो जाइए, अपने नोटबुक पेन वगैरह जो भी अपने साथ रखना है रख लीजिए, नहीं भी रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इस लेक्चर का जो पीडीएफ होगा वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, जिसका क्यूआर कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, तो इसी के साथ शुरू करते हैं अपने क्लास को बिना किसी और देरी के।
सबसे पहले आइए हम लोग ये जानने का प्रयास करते हैं कि आज के क्लास के अंदर हम लोग कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग ड्रेनेज पैटर्न का इंट्रोडक्शन के बारे में देखेंगे। इसके अंदर बेसिकली हम लोग ड्रेनेज पैटर्न क्या होता है और अगर कोई आपकी स्ट्रीम जो है किसी पार्टिकुलर रीजन में जो पाई जाती है उसका लोकेशन, उसकी जो नंबर है, उनकी जो फ्लो डायरेक्शन है वो किन चीज़ों पर डिपेंड करती है। ये आसान भाषा में कहें कि अगर किसी एरिया में ड्रेनेज पैटर्न बनता है तो किन चीज़ों पर डिपेंड करता है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। उसके बाद हम लोग टाइप्स ऑफ ड्रेनेज पैटर्न के बारे में पढ़ेंगे। इसके अंदर बेसिकली हम लोग 10 तरह के ड्रेनेज पैटर्न देखेंगे।
ठीक है, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे आपका Trellised Drainage Pattern के बारे में, फिर नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे आपका Dendritic Drainage Pattern के बारे में, फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे आपका Rectangular Drainage Pattern के बारे में, इसके बाद हम लोग Radial Drainage Pattern क्या होता है ये जानेंगे, फिर नेक्स्ट हम लोग Centripetal Drainage Pattern के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद Annular Drainage Pattern, फिर आपका Barbed drainage pattern, उसके बाद Pinnate drainage pattern, फिर Herringbone Drainage Pattern और लास्ट में हम लोग Parallel Drainage Pattern क्या होता है ये जानने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम लोग ये जानने का प्रयास करते हैं कि drainage pattern का मतलब क्या होता है। मान लीजिए ये आपका एक माउंटेन था, ठीक, क्या था आपका, एक माउंटेन था। इस माउंटेन से क्या हुआ, एक नदी फ्लो करना क्या हुई, स्टार्ट हुई, एक नदी क्या हुई, फ्लो करना स्टार्ट हुई, इमर्ज हुई। कुछ समय बाद क्या हुआ, इस नदी को और भी नदियों ने क्या किया, आके ज्वाइन किया, जिससे बेसिकली इस, मान लीजिए आपका अगर ये मेन रिवर था तो इसको और नदी ने ज्वाइन किया, जिसे बेसिकली इस नदी का क्या कहते हैं, ट्रिब्यूटरी कहते हैं। इस ट्रिब्यूटरी ने क्या किया, इस नदी को आके ज्वाइन किया अलग अलग शेप में, अलग अलग तरीके से। ठीक है, तो किसी पार्टिकुलर रीजन में किसी रिवर सिस्टम का, देख ध्यान दीजिएगा यहाँ पे रिवर सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, यानी लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था, यानी अगर हम इसको इस तरह के समझने का प्रयास करते हैं, जैसे आप अगर हम सिर्फ बात करेंगे किसी गंगा नदी की, किसी नदी की केवल हम बात करते हैं, सिर्फ हम गंगा नदी की बात करेंगे। लेकिन अगर हम बात करेंगे drainage system यानी गंगा रिवर सिस्टम की अगर हम बात करते हैं तो गंगा नदी के साथ साथ हम उसकी ट्रिब्यूटरीज की भी बात करते हैं। ठीक है, यानी यमुना नदी की भी उसके अंदर आ जाएंगी, फिर आपकी घाघरा नदी, यानी जितनी उसकी ट्रिब्यूटरीज होगी सब आ जाएंगी। ठीक है, तो किसी पार्टिकुलर रीजन में किसी रिवर सिस्टम की किस तरह की शेप होती है, किस तरह की अरेंजमेंट होती है, इसी को हम drainage pattern कहते हैं। शेप मतलब कोई नदी जो है एक अपनी मेन नदी को किस शेप पे आके ज्वाइन कर रही है, उसका एक पर्टिकुलर ज्योमेट्रिकल शेप बनता है। जैसे ये 90 डिग्री पे आके ज्वाइन कर दी है, या या मान लीजिए ये आपका माउंटेन है, यहाँ से आपकी एक नदी इधर बह रही है, एक नदी इधर बह रही है, एक नदी इधर बह रही है, तो ये भी आपका क्या है, एक, एक पर्टिकुलर शेप क्रिएट करते, एक अरेंजमेंट बनाती है। तो यही आपका क्या कहलाता है, drainage pattern कहलाता है। ठीक है, यानी drainage pattern refers to what, the shape and arrangement of a river system in a specific area. ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़े तो आपका जो drainage pattern होता है इसकी कुछ फीचर्स होती हैं। फीचर्स मतलब ये जो drainage pattern होती है किसी रीजन में किस तरह की ड्रेनेज फॉर्म होगी वो कुछ चीजें पे डिपेंड करती है, कुछ फीचर्स पे डिपेंड करती है। पहला क्या आता है आपका, स्लोप। क्या आता है पहला आपका, स्लोप, यानी किसी रीजन में आपकी स्लोप किस तरह की है, यानी कोई स्लोप आपकी फ्लैट स्लोप है या बहुत ही स्टीप स्लोप है। फिर दूसरा आता है आपका क्या, स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर मतलब किसी रीजन में आपकी जो स्ट्रक्चर है वो फोल्डेड स्ट्रक्चर है या आपकी जो है फॉल्टिंग स्ट्रक्चर है। ठीक है, आपकी या स्ट्रक्चर जो है आपकी वो फ्रैक्चर से क्रिएट हुई स्ट्रक्चर है। इसके बाद आता है आपका क्या, बेसिकली लिथोलॉजी। क्या आता है आपका लिथोलॉजी। लिथोलॉजी का मतलब क्या होता है कि किसी पार्टिकुलर एरिया में आपकी रॉक्स किस तरह की हैं, क्या है आपकी रॉक्स किस तरह की, यानी रॉक जो है आपकी वो हार्ड रॉक है या आपकी बेसिकली सॉफ्ट रॉक है, ठीक है। इसके बाद आता है क्या, क्या क्लाइमेट। क्लाइमेट मतलब किसी रीजन में आपकी क्लाइमेट किस तरह की है, मतलब कि किसी रीजन में आपकी रेनफॉल जो है वो बहुत ही क्या है आपकी ज़्यादा हो रही है, या आपकी जो रेनफॉल जो है वो बहुत ही कम हो रही है, ठीक है, या वहाँ का जो क्लाइमेट है वो बहुत ही हॉट क्लाइमेट है, या क्लाइमेट जो है आपका बहुत ही कोल्ड क्लाइमेट है, ठीक है। इसके बाद क्या आता है आपका, आता है बेसिकली वेजिटेशन। वेजिटेशन मतलब किसी रीजन में आपकी किस तरह की वेजिटेशन है, उसकी वेजिटेशन की डेंसिटी क्या है, बहुत ही घनत्व वेजिटेशन है या बहुत ही कम घन घनत्व उसकी जो है बहुत ही कम है वेजिटेशन की, ठीक है। तो ये सब फीचर्स जो हैं, यानी सिंपल भाषा में कहे तो इन सब चीज़ों पे DRAINAGE Pattern जो है डिपेंड करती हैं कि किसी स्पेसिफिक रीजन में क्या किस तरह की DRAINAGE Pattern फॉर्म होगी, वो बेसिकली इस पर डिपेंड करती है इन पांच फैक्टर्स के ऊपर, ठीक है। इसके बाद आता है कि आपका बेसिकली अब हम बात करते हैं types of drainage pattern की। सबसे पहला DRAINAGE Pattern जो आता है वो आपका आता है क्या, Trellised Drainage Pattern, ठीक है। तो आइए हम इसको देखते हैं। Trellised Drainage Pattern को आइए हम लोग कुछ इस तरीके से समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये आपका क्या था, एक रिज था। रिज का मतलब समझते हैं ना आप लोग। जैसे मान लीजिए आपका कुछ इस तरह का अगर स्ट्रक्चर है तो ये आपका रिज होता है, ठीक है, या फिर क्या होती है, वैली होती है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए ये आपका एक रिज था, ठीक है, यहाँ पे एक आपका रिज बना, ठीक है, यहाँ पे आपका एक रिज बना, ठीक है। तो इसके बाद हुआ क्या कि मान लीजिए यहाँ पे, और ये रिज का जो यहाँ मान लीजिए ये जो आपका एरिया था, ये आपका इतना एरिया जो था आपका सॉफ्ट रॉक से बना हुआ था, और बाकी का एरिया जो था आपका ये ये हार्ड रॉक से बना हुआ था, ठीक। क्या था आपका ये हार्ड रॉक से, ये सॉफ्ट रॉक से बना हुआ था। तो हुआ क्या, मान लीजिए यहाँ से आपकी एक क्या हुई, नदी इमर्ज हुई, और नदी इमर्ज होते होते सीधे चली गई। वही सेम प्रोसेस यहाँ पे हुआ कि यहाँ से एक नदी इमर्ज हुई, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि जब नदी यहाँ से निकली तो ये क्या की, जो आपका सॉफ्टर रीजन वाला एरिया था इसको ये इरोड करते हुए क्या की आके ये इस नदी को क्या की ज्वाइन कर ली। वैसे इधर भी आपकी क्या हुई, एक नदी जो थी इरोड करते हुए इसको आके यहाँ से ज्वाइन कर ली, वैसे यहाँ पे हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि जो जितनी भी नदियाँ जो हैं, ये जो आपकी जैसे मान लीजिए आपकी अगर मेन रिवर हो गई और ये सब आपकी ट्रिब्यूटरीज हो गई, या आपकी जितनी ट्रिब्यूटरीज जो हैं ये इस मेन रिवर को क्या है 90 डिग्री के अंश पर, ऑलमोस्ट 90 डिग्री कह सकते हैं कि अंश पे ज्वाइन कर रही हैं, ठीक है। तो जब आपकी जो नदियां हैं एक दूसरे से एक 90 डिग्री के अंश पे मिलके एक DRAINAGE Pattern बनाती हैं, एक पैटर्न जो बनाती हैं वो आपका क्या कहलाता है, Trellised Drainage Pattern कहलाता है, ठीक है।
और ये जो आपका Trellised Drainage Pattern होता है ना, ये हर रीजन में ज़्यादातर नहीं फॉर्म होता है। इसका जो आइडियल कंडीशन या आइडियल जो रीजन होता है वो क्या होता है आपका फोल्डेड रीजन होता है। फोल्डेड रीजन जहाँ पे आपकी एंटीक्लाइन और सिंक्लाइंस वाले रीजन में ये फॉर्म होती हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ क्या होता है कि यहाँ की जो रॉक्स टाइप होती है ना, मान लीजिए फोल्डेड यहाँ पे फॉर्म हुई और यहाँ की जो रॉक्स टाइप होती हैं जिस रीजन में फॉर्म होती है वहाँ की रॉक टाइप जो होती हैं वो होमोजीनियस नहीं होती, यानी एक तरह की नहीं होती। यानी अगर कहीं पे हार्ड रॉक पाई जा रही हो तो पूरी हार्ड रॉक ही पाई जा रही होगी, सॉफ्ट रॉक तो वैसे नहीं कह सकते, पर हार्ड रॉक पाई जा रही हो तो हार्ड रॉक ही पाई जा रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ दोनों तरह की हार्ड रॉक और सॉफ्ट रॉक दोनों तरह की पाई जाती हैं, ठीक। यानी बेसिकली तीन चीज से Trellised Drainage Pattern ज़्यादातर पहचाना जाता है। पहले क्या कि ये 90 डिग्री के अंश पे फॉर्म होती हैं, दूसरा क्या आपका ये फोल्डेड स्ट्रक्चर पे फॉर्म होती है, और तीसरा क्या है कि जो रॉक टाइप होती है वो आपकी होमोजीनियस ना होके बल्कि आपकी डिफरेंट टाइप होती है, जैसे हार्ड और डिफरेंट रॉक टाइप होती हैं, ठीक है। तो I think यहाँ से आपको जो मैंने आपको समझाया वो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। यानी DRAINAGE PATTERN का क्या मतलब होता है, ट्रेलाइज्ड का is a type of river and stream network that looks like what garden trellis. Garden trellis मतलब आप इस इमेज में देख सकते हैं कि क्या ये जो स्ट्रक्चर आपका है ये गार्डन ट्रेलाइज होता है। तो देख सकते हैं ये जो आपका स्ट्रक्चर है ये आपके क्या करनी है, आपस में मिलके एक 90 डिग्री का अंश बना रही हैं। तो वैसा एक स्ट्रक्चर जो है आपका जब नदियां फॉर्म करती हैं, ठीक है, तो आपका Trellised Drainage Pattern कहलाता है, ठीक। इसके बाद हम आगे बढ़े, जैसा कि आप इस इमेज के अंदर देख सकते हैं ये बाकी चीज़ें जो दे, दे रखी हैं, आप इसको जब मैं पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा वहां से पढ़ लीजिएगा या पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ें तो देखिए इस इमेज के देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए ये आपका एक रीजन था, ठीक है, ये थोड़ा सा उससे उठा हुआ रीजन था, यहाँ से आपकी एक नदी बह रही थी, ये नदी बहते बहते क्या की इस रीजन को आके इस तरह से ज्वाइन की, देख सकते हैं। जैसे ये आपके क्या की 90 डिग्री के अंश पे बेसिकली इसको ज्वाइन कर, देखिए एकदम परफेक्ट 90 डिग्री तो नहीं हो सकता, पर हाँ कह सकते हैं ऑलमोस्ट 90 डिग्री, जैसा कि आप, इसीलिए मैंने आपको अलग अलग इमेज लगा रखी है जिससे आपको बिल्कुल भी कोई कंफ्यूजन न रहे जो आपकी अलग अलग डिफरेंट पैटर्न है, ठीक है। इसके बाद आता है कि आपका मतलब एग्जाम्पल देख लेते हैं, माफ करिएगा मैं भूल गया था। इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल होता है वो क्या होता है, अप्लांचियन माउंटेन के अंदर जो आपका ओहायो रिवर बेसिन और पोटमैक और जेम्स रिवर बेसिन का जो एरिया पाया जाता है, इसमें आप देख सकते हैं क्या, जैसे मान लीजिए ये आपकी एक क्या है नदी फ्लो कर रही है, तो इसमें आप देख सकते हैं इसके जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये इसको ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे आके क्या कर रही हैं, ज्वाइन कर रही हैं, क्या कर रही हैं, 90 डिग्री पे आके इसको ज्वाइन कर रही हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाता है, एक एग्जाम्पल हो जाता है। इसके बाद आता है क्या आपका Dendritic Drainage Pattern, ठीक है, क्या आता है आपका dendritic drainage pattern. Dendritic drainage pattern basically वो ऐसा पैटर्न होता है जैसे इस तरह से जैसे आपने कोई ट्री देखा होगा ना, ट्री का क्या होती है, ऐसे आपकी ट्री जो होती हैं उसकी अलग अलग ऐसे ब्रांचेज होती हैं, ठीक है। क्या होती हैं ट्री की जो होती हैं ऐसे अलग अलग ब्रांचेज होती हैं। जब आपकी नदियाँ जो हैं एक ट्री के ब्रांच जैसा क्या होती हैं, ट्री लाइक DRAINAGE PATTERN बनाती हैं, जैसा कि आप इस इमेज के अंदर देख सकते हैं। इसे बेसिकली बेसिकली क्या कहा जाता है, Dendritic Drainage Pattern कहा जाता है, ठीक। इसके बाद जो आपका ये पैटर्न होता है, जैसा अभी हमने ट्रेलाइज्ड में देखा था कि आपकी जो रॉक टाइप होती है ना वो क्या होती है, उसमें अलग होती है, होमोजीनियस नहीं होती। लेकिन Dendritic Drainage Pattern में जो रॉक टाइप होती है वो होमोजीनियस होती है, यानी आपकी एक समान रॉक पाई जाती है, अलग अलग अल्टरनेट रॉक नहीं पाई जाती हैं, ठीक। इसके बाद इसको और पहचानने की क्या है कि आपकी जो Dendritic Drainage Pattern है ये ज़्यादातर आपकी आ, ऐसे रीजन फॉर्म होती है जहाँ की जो स्लोप्स होती हैं वो ज़्यादा स्टीप नहीं होती हैं, ठीक है। और ये आपकी जो ठीक है, तो ये था पूरा ओवरऑल आपका DRAINAGE PATTERN. इसको आइए हम लोग स्लाइड के जरिए देख देख लेते हैं। जैसे क्या कि drainage pattern resembling the branches of tree is known as what, dendritic drainage pattern. It forms in area, जैसे मैं बताया कि जहाँ पे जो स्ट्रक्चर लिथोलॉजी जो होती है वो होमोजीनियस होती है और जो ग्राउंड होता है वो रिलेटिवली फ्लैट होता है, ठीक है। जो पैटर्न होता है ये आपके वेरियस प्लेसेस में फाउंड हो सकता है, माउंटेन में भी, प्लेटियो में, प्लेन में, डिजर्ट में, and areas that were once covered by glacier, ये ज़्यादातर रीजन में पाया जा सकता है। लेकिन ट्रिलाइज्ड वाला जो पैटर्न था वो या क्या इस रीजन में पाया जा सकता है, सिर्फ आपकी फोल्डेड रीजन में पाया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़े तो इसकी फॉर्मेशन जैसे मैंने बता चुका कि आपको क्या होती है, पहले एक मेन स्ट्रीम जो होती है पहले फॉर्म होती है ना जेंटली स्लोपिंग सरफेस। उसके बाद क्या होता है, उस स्ट्रीम को क्या होती हैं, कुछ स्मॉलर स्ट्रीम आके ज्वाइन करती हैं and develop on both side of this main stream. Over time this tributaries create a network that what looks like tree branches, ठीक है। इसके बाद हम इसकी डेवलपमेंट की बात करें तो ये इसका जो डेवलपमेंट है बेसिकली तीन स्टेज से गुजरता है। पहले स्टेज में क्या होता है कि जो इसका जो पैटर्न होता है वो कुछ हद तक ओपन होता है। ओपन मतलब जो इसकी ट्रिब्यूटरीज और इसका जो मेन रिवर होती हैं वो वाइडली स्पेस्ड होती हैं, एक ओपन पैटर्न की तरफ दिखता है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। फिर क्या होता है, जब समय बीतता है तो इस ट्रिब्यूटरीज की भी आपकी कुछ ट्रिब्यूटरीज बनना शुरू कर देती हैं और ट्रिब्यूटरीज जो इमर्ज होती हैं तो क्या होता है, ये पैटर्न जो होता है डेंसर हो जाता है और एक क्लोज पैटर्न की तरह आपका दिखना शुरू कर देता है। फिर जैसे आपका समय बीतता है एट मच लेटर स्टेज, यानी कौन से स्टेज में, पेन अल्टीमेट स्टेज। याद करिए जब हमने स्टेज ऑफ रिवर के बारे में पढ़ रहे थे अपने प्रीवियस चैप्टर के अंदर, ठीक है, तो वहाँ पे हमने इसके बारे में पढ़ा था। तो उसके बाद क्या होता है कि अब जब आपकी और स्ट्रीम जब निकलती हैं, जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं, अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए ये आपकी एक नदी थी, ठीक है, इसकी क्या थी आपकी कई ट्रिब्यूटरीज थी। तो पहला क्या हो गया आपको ओपन हो गया। अब इसके बाद क्या हुआ, इसकी कुछ और ट्रिब्यूटरीज क्या हुई, निकली।
ठीक है, और ट्रिब्यूटरीज क्या हुई, तो क्या हुई, और डेंसर हो गई, ठीक। तो ये आपका क्या हो गया, सेकेंड स्टेज हो गया। फिर क्या हुआ, जो आपकी ट्रिब्यूटरीज थी ये एक दूसरे में क्या हुई, जाके मर्ज होने लगी, क्या हुई, एक दूसरे में मर्ज होने लगी, या कह सकते हैं रिवर कैप्चर हो गया। रिवर कैप्चर को हम अभी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो जब आपकी मर्ज होकर रिवर कैप्चर हुई, वहाँ वो जो क्या हुआ, ठीक है, तो ये आपका क्या हुआ, सिंप्लीफाइड एक स्ट्रक्चर हो गया, सिंप्लीफाइड स्टेज हो गया। यानी पहला स्टेज ओपन स्टेज, दूसरा क्लोज स्टेज और तीसरा क्या आपका सिंप्लीफाइड स्टेज, ठीक है। यानी एक ही at much later stage what some stream merge due to river capture and pattern become what simplified. इसके बाद कुछ नोट्स दे रखे हैं, जैसा कि अगर मान लीजिए किसी रीजन में आपका जो स्लोप होगा वो बहुत ही फ्लैट होगा, तो वहाँ का जो आपका पैटर्न बनेगा ना वो क्या होगा, वो वाइडली स्पेस्ड होगा। क्या होगा आपकी वो उसकी जो ट्रिब्यूटरीज होगी वो वाइडली, बहुत ही बहुत ही वाइडली स्पेस्ड ट्रिब्यूटरीज होगी। लेकिन अगर कोई ऐसा रीजन होगा जहाँ का स्टीप स्लोप जो होगा बहुत ही स्टीप होगा, ठीक है, तो वहाँ का जो पैटर्न बनेगा वो क्या होगा, वो ज़्यादा वाइड ना होके बल्कि क्या होगा आपकी वो लंबाई में ज़्यादा फैलेंगे, कुछ इस तरह से आप ज़्यादा फैलेंगे, ठीक है, ज़्यादा वाइडली स्पेस नहीं होंगी, ठीक। इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो आपकी जो नॉर्दर्न प्लेन्स में रिवर्स पाई जाती हैं सबसे बेस्ट एग्जाम्पल्स हो जाती हैं जो इस पैटर्न को दिखाती हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्या इस रीजन में ये आपकी यमुना नदी जो है, ये आपकी जो स्ट्रक्चर बन रही है ये ट्री के DRAINAGE PATTERN की तरह बन रही है, ठीक है, जैसे आपकी ट्री की ब्रांचेज होती हैं उस तरह का यहाँ पे आपका पैटर्न बन रहा है, ठीक। यही आपका क्या होता है, Trellised Drainage Pattern होता है, ठीक। ट्रेलाइज नहीं, माफ करिए, Dendritic Drainage Pattern होता है। इसके बाद आता है आपका क्या, rectangular drainage pattern. Rectangular drainage pattern आपका जो होता है ये कुछ हद तक आपका Trellised Drainage Pattern की तरह होता है, क्योंकि इसमें भी जो आपकी नदियां होती हैं उसकी जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं वो एक दूसरे से क्या होती है, 90 डिग्री के अंश पे आके मिलती हैं। बस डिफरेंस क्या होता है वो ये होता है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि क्या जो आपकी डिफरेंस क्या होता है कि रेक्टेंगुलर पैटर्न में जो होते हैं ये एंगल्स जो होते हैं, ट्रिब्यूटरीज जो होती हैं, इन्फ्लुएंस होती हैं लाइंस ऑफ वीकनेस से। यानी आपकी जो Rectangular Drainage Pattern में होती हैं उसकी जो ट्रिब्यूटरीज जो होती हैं किसी नदी को ज्वाइन करती हैं, तो ये बेसिकली किसी फ्रैक्चर को फॉलो करते हुए, किसी फॉल्ट को फॉलो करते हुए, किसी ज्वाइंट को फॉलो करते हुए एक दूसरे से आके मिलती हैं। लेकिन ट्रिलाइज में हमने क्या देखा था कि वो सॉफ्टर या बेसिकली सॉफ्टर रॉक वाले रीजन को इरोड करते हुए एक दूसरे को आके मिलती हैं, ठीक। फिर दूसरा क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है, जो सबसे मेन डिफरेंस होता है वो ये होता है कि Rectangular Drainage Pattern में क्या होती हैं, जो आपकी स्ट्रीम्स होती हैं वो वाइडली स्पेस्ड होती हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपकी ट्रिब्यूटरीज होती हैं उनके बीच में ज़्यादा डिस्टेंस होता है, लेकिन ट्रिलाइज पैटर्न में क्या होता है, the tributaries are what more closely spaced forming a denser network.
ठीक है, इसके बाद ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़े तो इसका जो बेस्ट एग्जांपल हो जाता है वो होता है in the Vindhyan and Satpura region, जो आपकी नर्मदा रिवर होती हैं उसकी ट्रिब्यूटरीज होती हैं are more commonly associated with what rectangular drainage pattern. जैसा कि आप देख सकते हैं आपकी नर्मदा नदी का मैंने बना रखा है मैप के अंदर। जब आप अगर आपके पास एटलस बुक होगी तो जब आप एटलस बुक में नर्मदा नदी का और उसके ट्रिब्यूटरीज का कोर्स देखेंगे तो वो जब आप विंध्यन रीजन, ठीक है, विंध्यन रीजन और आप बेसिकली सतपुरा रीजन जो आपका यहाँ होता है, इसके बीच में जब आप नदियों को और ट्रिब्यूटरीज को देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं ये आपका कुछ हद तक क्या होती हैं, अपने इससे 90 डिग्री के अंश पे एंगल पे आके क्या होती हैं, ज्वाइन करती हैं। और ये जो आपका पैटर्न होता है ये आपका क्या कहलाता है, बेसिकली Rectangular Drainage Pattern कहलाता है। ठीक है, इसके बाद आता है आपका क्या, radial drainage pattern. Radial drainage pattern basically ऐसा पैटर्न होता है जहां पे देखिए Radial Drainage Pattern ऐसा पैटर्न है जिसे Centrifugal पैटर्न भी कहा जाता है। ये इस तरह का DRAINAGE PATTERN होता है जहां पे आपकी वाटर जो होती है it flows outward from a central high point in all direction. जैसे मान लीजिए ये आपका एक माउंटेन था, ये आपका एक रीजन था जो कि आपका 900 मीटर का हाइट का था। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, ये जो आपका ये सब किनारे वाला जो सब रीजन है ये आपका मान लीजिए किस हाइट पे है, आपका 500 मीटर के हाइट पे है। तो जाहिर सी बात है अगर कोई नदी यहाँ से बहेगी तो इधर ही बहेगी। तो जब आपकी जो नदियां हैं ये एक किसी माउंटेन या किसी डोम से कह सकते हैं आउटवर्ड की तरफ फ्लो करती हैं, क्या होती है, आउटवर्ड की तरफ फ्लो करती हैं, तो जो उनका स्ट्रक्चर ये इस तरह का जब स्ट्रक्चर बनाती है आपका Radial Drainage Pattern होता है। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं क्या एक माउंटेन है, यहाँ से जो नदियां हैं ये क्या हो रही हैं, चारों तरफ इसके आउटवर्ड फ्लो कर रही हैं। ठीक है, इट इज, ठीक है, और it is obvious that dome structure, volcanic cones, batholith and laccolith, residual hills, small table land, mesas and buttes and isolated uplands favour the development of ideal radial drainage pattern. यानी आइडियल रेडियल पैटर्न के लिए ये सब रीजन पे ज़्यादा इनका फॉर्मेशन पाया जाता है। ठीक है, इसके एग्जांपल की अगर हम बात करें तो हाँ, इसका जो एग्जांपल होता है, जो आपकी रिवर्स जो है अमरकांटक रेंज से ओरिजिनेट होती हैं, वो आपकी क्या होती हैं, ये पैटर्न आपकी Radial Drainage Pattern फॉर्म करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपका क्या है, एक हाईलाइट पूरा आपका उठा हुआ एरिया जहाँ से आपका ये जो है अमरकांटक रेंज है। तो अमरकांटक रेंज आप देख सकते हैं क्या आपकी जो रिवर है वो आउटवर्ड की तरफ क्या हो रही है, फ्लो हो रही है। क्या हो रही है, आपकी जो रिवर है इस रीजन से क्या हो रही है, आउटवर्ड की तरफ क्या हो रही है, फ्लो हो रही है। ठीक है, तो ये आपका हो गया इसका एग्जाम्पल। अब इसके बाद क्या आता है, Centripetal Drainage Pattern. तो Centripetal Drainage Pattern क्या होता है, ये आपका रेडियल का उल्टा होता है। यानी रेडियल का क्या होता है, एक माउंटेन से क्या होती हैं नदियां जो आउटवर्ड फ्लो करती हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, नदियां जो होती हैं वो आपका ऊपर से नीचे की तरफ एक बीच में आके क्या होती हैं, ज्वाइन करती हैं। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं क्या एक डिप्रेशन जो होता है वहां पे क्या होती है, अंदर की तरफ इनवर्ड आके जब ज्वाइन करती हैं। ठीक है, यानी centripetal drainage pattern is the opposite of radial drainage pattern. In this pattern जो आपकी स्ट्रीम और रिवर होती हैं वो इनवर्ड फ्लो करती हैं from different direction and converge at a central point. यानी रेडियल में सेंट्रल पॉइंट से आउटवर्ड की तरफ फ्लो करती हैं, लेकिन सेंट्रीपिटल में एक सेंट्रल पॉइंट की तरफ फ्लो करती हैं, which is usually a low lying area like a depression, basin और अ क्रेटर। ठीक है, इसका एग्जाम्पल जो हो जाता है आपका काठमांडू वैली, जो आपका नेपाल में पाया जाता है। इन दिस एरिया क्या होता है, stream flow towards the centre of tectonically form circular basin creating a centripetal drainage pattern. तो ये आपका देख सकते हैं मैप में, ये आपकी बागमती रिवर का कोर्स दिखा रखा है। तो देखिए जैसा कि देख सकते हैं जो बागमती रिवर है, ये आपका जो पूरा एरिया है ना, सब किनारे वाला एरिया सब जो है उठा हुआ है, और ये बीच वाला जो एरिया है ये आपका डिप्रेस्ड रीजन है। तो जैसा कि देख सकते हैं जो आपका मेन रिवर है इसके अंदर आपकी सारी नदियां जो हैं क्या हो रही हैं, इस इस पॉइंट पे आके क्या हो रही हैं, आके ज्वाइन कर रही हैं। क्या हो रही हैं, सारी नदियां इस पॉइंट पे आके इसको ज्वाइन कर रही हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या कहलाता है, आपका Centripetal Drainage Pattern कहलाता है। ठीक, इसके बाद क्या आता है आपका Annular drainage pattern. तो देखिए Annular drainage pattern जो है उस drainage pattern को कहते हैं जब आपकी जो रिवर होती हैं और उनकी जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं वो आपस में मिलके एक सर्कुलर रिंग जैसा पैटर्न बनाती हैं। क्या करती हैं, एक सर्कुलर रिंग जैसा पैटर्न बनाती है। जैसे मान लीजिए ये आपका माउंटेन का एक टॉप हो गया, क्या हो गया, माउंटेन का टॉप हो गया। अब इधर से माउंटेन टॉप है तो क्या होगा, इधर से जाहिर बात है इधर जैसे जैसे हम बढ़ते जाएंगे वो क्या होगी, हाइट घटती जाएगी। तो यहाँ से मान लीजिए आपकी नदियाँ को हुई इमर्ज हुई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुई, इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज भी धीरे धीरे इमर्ज होना शुरू हुई। तो अब क्या हुआ, ट्रिब्यूटरी जो इसकी इमर्ज हुई वो क्या हुई, बस मान लीजिए आपका जो एरिया पूरा था ये आपका क्या था, हार्ड और सॉफ्ट रॉक के एरिया था। जैसे मान लीजिए ये आपका रीजन जो था ये पूरा रीजन आपका क्या था, हार्ड रीजन हो गया, हार्ड रॉक का रीजन हो गया, ठीक है। ये आपका रीजन क्या हो गया, आपका हार्ड रॉक का रीजन हो गया। तो अब होगा क्या, ट्रिब्यूटरी जब मान लीजिए यहाँ से इमर्ज होंगी तो क्या होंगी, अब हार्ड रॉक को तो आसानी से लोड कर नहीं पाएंगे, तो क्या होंगी, यहाँ से टर्न करके करके इसको इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। क्या करेंगे, इस तरह से इसको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। क्या तो क्या होगा, ये आपका बेसिकली एक तरह का सर्कुलर पैटर्न बनेगा, जैसा कि इस क्लियरली आप इस इमेज के अंदर देख सकते हैं कि क्या यहाँ से आपकी नदियाँ क्या हुई, डिफरेंट इमर्ज हुई। अब ये देख सकते हैं कि नदियाँ जो है ये हार्ड रॉक के रीजन को, यहाँ मान लीजिए हार्ड रॉक का रीजन रहा होगा तो इसको छोड़ करके यहाँ से मुड़ के आके ऐसे इधर से मुड़ गए, और ट्रिब्यूटरीज जो थी वो इस तरह का कुछ पैटर्न, सर्कुलर पैटर्न बनाई। तो जिस तरह से ओवरऑल जो पैटर्न इनका दिखा वो एक सर्कुलर पैटर्न दिखा, तो इसे क्या कहते हैं, Annular drainage pattern होते हैं। और जैसा मैंने बताया कि यहाँ की जो रॉक टाइप पाई जाती हैं वो क्या होती हैं, वो अल्टरनेटिंग रॉक टाइप पाई जाती हैं, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़े तो बाकी चीज़ें आप जो हैं आप पॉज करके या पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा। और हाँ, इसके एग्जाम्पल जो है आपका जो इंग्लैंड के वियर्ड एरिया जो है इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हो जाता है जो आपका ये drainage pattern दिखाता है, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़े तो इसके बाद आता है कि आपका Barbed drainage pattern. तो Barbed drainage pattern एक rare kind of drainage pattern होता है। ये ये तब फॉर्म होता है व्हेन जो ट्रिब्यूटरीज जो होती हैं flow in opposite direction toward their master stream. जैसे मान लीजिए ये आपकी एक वाटर डिवाइड था। वाटर डिवाइड क्या होता है, जो दो रिवर या दो रिवर सिस्टम को क्या होती है उसके बीच का जो रीजन होता है। यहाँ से आपकी क्या थी, एक नदी
बेसिकली इमर्ज हुई, यहाँ से एक आपकी नदी इमर्ज हुई। अब क्या हुआ, ये जो नदी थी इधर भी इरोजन करना क्या हुई, चालू कर दी। क्या हुई, क्योंकि ये रीजन था आपका क्या था, सॉफ्ट रॉक का रीजन था। तो इरोड करते करते एक टाइम ऐसा आया, क्या हुई, ये जो नदी थी ये आपकी ज्वाइन कर ली, जैसे जिसे बेसिकली क्या कहा जाता है, रिवर कैप्चर। तो रिवर कैप्चर में हुआ क्या, इस वजह से हुआ क्या कि आपकी जो ये नदी का फ्लो आपका इस तरफ था वो आपका बेसिकली इस तरफ से हो गया। क्या हो गया आपका, इस तरफ से हो गया। और यहाँ पे क्या हुआ, और ये तभी फॉर्म होता है जब हमने ऐसा देखा क्या कि व्हेन जो ट्रिब्यूटरीज जो होती हैं flow in opposite direction to their master stream, यानी पहले तो ये क्या थी, ये ऐसे फ्लो कर रही थी, इसके मास्टर स्ट्रीम के डायरेक्शन फ्लो कर रहे थे, लेकिन जब रिवर कैप्चर हुआ तो रिवर कैप्चर की वजह से क्या हुआ, इसका स्ट्रीम का डायरेक्शन बदला। अब क्या हुआ, ट्रिब्यूटरीज अपना डायरेक्शन नहीं बदली ना, उसकी मेन रिवर बदली ना, ट्रिब्यूटरीज क्या हो अब यहाँ पे इसके अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करने लगी। तो ये जो आपका स्ट्रक्चर बना, ऐसा स्ट्रक्चर जो बना, ये आपका क्या कहलाता है, Barbed drainage pattern कहलाता है। ठीक है, जैसे मैं बताया कि ट्रिब्यूटरी जो होती हैं their join their master stream in a hook shaped bend. Such pattern is generally developed due to river capture. River capture मतलब क्या होता है, इट हैपेंस जो आपकी रिवर होती हैं, स्ट्रीम जो होती हैं, when a river और stream from one area what capture और diverts the flow of another river leading to their tributary flowing in the main river in the opposite direction. ठीक, इसके बाद आता है क्या, Pinnate Drainage Pattern. तो Pinnate Drainage Pattern क्या होता है, a pinnate drainage pattern is developed in a narrow valley flanked by steep ranges, यानी ये ऐसे जगह डेवलप होता है जहाँ की जो वैली होती हैं वो जैसे बहुत ही वाइड वैली नहीं होती, वैली जो होती है वो बहुत ही नैरो होती, नैरो होंगी तो क्या होगी, इनकी जो रेंजेस होगी, साइड्स जो होंगी वो स्टीप होंगी। ठीक है, तो ये ऐसे रीजन में और क्या होती है, इनकी जो स्लोप भी होती है वो भी बहुत ही स्टीप होती है। तो ये ऐसे रीजन में क्या होती हैं, डेवलप होती हैं। The tributaries originating from the steep sides of parallel ridges join the longitudinal mass. जैसे मान लीजिए ये आपका क्या था, ये एक रिज हो गया, ठीक है, ये आपका एक रिज हो गया। अब यहाँ से क्या हुई, एक नदी फ्लो कर रही थी, ठीक, आपकी एक नदी क्या थी, एक नदी फ्लो कर रही थी। इसके बाद क्या हुआ, इसकी जो बाकी नदियां इसके यहाँ से अब नदियां जो इस ट्रिब्यूटरी जो थी इसको इसी वैली के अंदर से क्या हुई, आके ज्वाइन करने लगी। क्या हुई, ज्वाइन करने लगी। और ये ज्वाइन किस एंगल पे की, जो एंगल आपका बना वो लेस देन 90 डिग्री एंगल पे बनी। तो ये जो आपका स्ट्रक्चर बना, ये जो स्ट्रक्चर जैसा कि आप देख सकते हैं, ये क्या कहलाया आपका Pinnate Drainage Pattern कहलाया। यानी जो आपका ऐसी जो रिवर का स्ट्रक्चर जो है या रिवर पैटर्न जो आपका बहुत ही क्या हो, नैरो वैली में बने, उसकी जो ट्रिब्यूटरी जो इस एंगल पे ज्वाइन कर रही हो वो 90 डिग्री से कम हो, ठीक है, वो बहुत ही शार्प नैरो एंगल हो, तो वो जो स्ट्रक्चर बनता है वो आपका DRAINAGE PATTERN कहलाता है। और स्ट्रक्चर आपका कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक। इट लुक, और ये स्ट्रक्चर जो होता है क्या होता है, it looks like what veins of, जैसा कि आप देख सकते हैं क्या, जैसे आप पत्ते होते हैं ना, जैसे मान लीजिए
अगर मैं आपका एक पत्ता का ड्राइंग बनाऊं, अब रिवर, पत्ता मतलब लीफ, ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, कुछ इस तरह का होता है ना, ठीक है। ये मान लीजिए, तो इसी तरह का आपका क्या होता है, पीनेट भी होता है। जैसे मान लीजिए आपका क्या हो गया, ये आपका रिज हो गया, ये आपका क्या हुआ, आपका रिज हो गया, रिज से मर्ज हुई नदियाँ, इसको आके ज्वाइन की, एक लीफ वेंस, जो लीफ की वेंस जैसा स्ट्रक्चर बनाए तो आपका Pinnate Drainage Pattern कहलाया, ठीक। इसका एग्जाम्पल जो है वो आपका बेसिकली अपर सोन रिवर जो हो पाई जाती है वो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। यहाँ ध्यान दीजिएगा अपर सोन रिवर यानी कि इस एरिया का जो हम बात कर रहे हैं, जैसे जैसा कि आप देख सकते हैं क्या यहाँ पे एक नदी जो है आपकी फ्लो कर रही है और इस नदियों क्या है, ये नदी इसको इस तरह के आके ये ज्वाइन कर रही हैं, ठीक है। यहाँ से नदी फ्लो कर रही है, इसको यहाँ से ऐसे आके ज्वाइन कर रही है, ये क्या कर रही है, एक लीप जैसा, लीप वेंस जैसा स्ट्रक्चर बना रही है। तो ये जो है आपका पिनेट कहलाता है। इसके बाद आता है क्या आपका herringbone drainage pattern. Herringbone drainage pattern जो है इसको दो तरीके से कह सकते हैं। एक तो एक हेरिंगबोन फिश नाम की या हेरिंग फिश नाम की मछली होती है, ठीक है, हेरिंग फिश मछली होती है, तो उसका जो स्केलेटन होता है, उसकी जो हड्डियां होती हैं, उसका जो स्ट्रक्चर होता है, उस तरह का जब स्ट्रक्चर आपका बनता है तो आपका Herringbone Drainage Pattern कहलाता है। या आप कह सकते हैं आपने ह्यूमन के अंदर जो आपकी रिब केजेस होती है ना, आपकी रिब बेसिकली कुछ क्या होती है, इस तरह की होती हैं, ठीक है। तो या तो इस तरह का जो स्ट्रक्चर जब आपका बनता है तो आपका Herringbone Drainage Pattern कहलाता है। यानी the herringbone drainage pattern also known as what rib pattern is a specific arrangement of river and stream that looks like what the bones of fish और like the rib bones of human beings, ठीक है। Here how it's form and what it looks like, यानी this pattern develops in what mountainous region where there are broad valleys surrounded by parallel ridges with steep slope. यानी ये क्या है, ब्रॉड वैलीज में फॉर्म होती हैं, और पिनेट जो थी आपकी कौन सी वैलीज में फॉर्म होती है, नैरो वैली में फॉर्म होती है, ठीक है। जो मेन रिवर होती है जिसे known as longitudinal consequent stream में क्या होती हैं, they flow along the valleys between the ridges. Small stream और tributaries flow down from the steep ridges into the main river. These tributaries join the main river at almost right angles. Almost right angle नहीं बल्कि कह सकते हैं, ठीक है, हाँ जब ये रिज की तरह बनाएंगी तो ऑलमोस्ट राइट एंगल की तरफ होती हैं, ठीक है। बल्कि लेकिन डिफरेंस क्या होता है, जैसे राइट एंगल पे आपकी रेक्टेंगुलर भी फॉर्म होती हैं, ठीक है, आपकी ट्रेलाइज भी फॉर्म होती हैं, ये हेरिंगबोन भी आपकी ऑलमोस्ट राइट एंगल पे हो रही है, लेकिन डिफरेंस क्या होता है, रेक्टेंगुलर जो होता है, जैसे हमने देखा रेक्टेंगुलर जो होती है वाइडली स्पेस्ड होती हैं, ट्रेलाइज होती हैं वाइडली स्पेस्ड नहीं होती हैं, ठीक है। और जो आपको हेरिंगबोन होता है वो स्ट्रक्चर ओवरऑल जो होता है वो आपका एक हेरिंग मछली के स्ट्रक्चर जैसा दिखता है, या आपकी जो रिब केज होती है ह्यूमन की उसकी तरह स्ट्रक्चर होती दिखता है, जैसा कि आप इस इमेज के अंदर देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है आपका बेसिकली इसका एग्जांपल जो होता है आपका झेलम रिवर जो आपके कश्मीर रीजन में पाया जाता है, जम्मू कश्मीर रीजन में पाया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं आपकी झेलम, एक मिनट मैं कलर चेंज कर दूं इसका।
देख सकते हैं जैसे आपकी क्या है, एक झेलम रिवर आपकी ये हो गई, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जो जो आपकी नदियां हैं ये इसको क्या हो रही हैं, एक ह्यूमन के जैसे रिबकेज होती हैं उस तरह से आपकी क्या हो रही हैं, ये आके इसको ज्वाइन कर रही हैं, ठीक है। देखिए ऑलमोस्ट एकदम परफेक्ट तो ह्यूमन ह्यूमन की जो रिबकेज होती है उस तरह तो नहीं बनेगी, पर उस तरह की जो है ऑलमोस्ट मिलती जुलती स्ट्रक्चर जो होती है, ठीक है, एकदम परफेक्ट नहीं कह सकते आप, ठीक है। <clears throat> इसीलिए इनका जो स्ट्रक्चर होता है इसको मैप के जरिए देख के समझना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़े तो आता है क्या आपका लास्ट टॉपिक जो हमारा है Parallel Drainage Pattern. तो Parallel Drainage Pattern मतलब पैरेलल यानी कि ऐसी स्ट्रक्चर, देखिए और एकदम पैरेलल यहाँ बीच क्या है, जैसे जो स्ट्रक्चर जो होता है पैरेलल मतलब जैसे मान लीजिए आपका ये क्या है, समुद्र हो गया, सी हो गया। अब इसको क्या हुई, नदियां जो हैं इसको जब पैरेलली इसको क्या होता है समुद्र में आके कहीं जाके मिल जाती हैं तो वो आपका Parallel Drainage Pattern कहलाता है। लेकिन जरूरी नहीं कि क्या ये आपकी पैरेलल हो, ठीक है, कुछ आपका स्ट्रक्चर इनका इस तरह का दिख सकता है, लेकिन एक स्ट्रीम का क्या होता है आपकी एक स्ट्रीम अलग होती है, एक स्ट्रीम ये अलग होती है, एक स्ट्रीम अलग होती है। इनकी ट्रिब्यूटरी भले पैरेलल ना हो लेकिन वो जो ओवरऑल रिवर होती हैं एक दूसरे से पैरेलल होती हैं, ठीक है। यानी parallel drainage pattern is where stream and river run रफली parallel to each other like lines running side by side, ठीक है। फॉर्मेशन इनका देख लेते हैं कैसे होता है। तो इन दिस पैटर्न क्या होता है, river and stream what flows in a parallel lines and all going in same direction. This pattern जो होता है typically form in areas with steep uniform slope. कौन से रीजन फॉर्म होता है जहाँ की स्लोप जो होती है वो स्टीप होती है, यूनिफॉर्म स्लोप होती है, क्योंकि अगर जो स्लोप होगी वो स्टीप नहीं होगी, यूनिफॉर्म नहीं होगी, तो क्या होगा आपकी रिवर जो होगी, जैसा हमने आपको याद हो जब हम स्टेजेस ऑफ रिवर पढ़ रहे थे तो हमने फर्स्ट स्टेज में देखा था कि जब आपकी स्लोप जो होती है वो बहुत स्टीम होती है, स्टीप होती है, तो क्या होती है वो लॉन्गिट्यूडनल इरोजन करती है या हेडवर्ड इरोजन करती है। लेकिन स्लोप जो होता है वो जब स्टीप नहीं होता है, इरोजन जो होता है वो आपका क्या होती है, आपकी लैटिट्यूडनल इरोजन होती है। जैसे अगर आप मान लीजिए, अगर आप एक का बोर्ड ले लीजिए और उस बोर्ड के ऊपर से आप पानी अगर गिराएंगे, यानी सीधा बोर्ड लेंगे, तो आप ये नोटिस करेंगे कि क्या होगा, पानी जो होगा बहुत तेजी से आपका फ्लो कर जाएगा, ठीक है, एक पतला रास्ता में फ्लो कर जाएगा। लेकिन अगर वहीं पे आप जो बोर्ड जो होगा आप अगर ऐसा कर देंगे तो आप ये नोटिस करेंगे पानी जो होगा कुछ हद तक आपका क्या होगा, फैलेगा, ठीक है, डायरेक्ट फ्लो नहीं करेगा, फैल फैल के आपका फ्लो करेगा। तो वही होता है क्या कि अगर स्टीप फैल फैल के फ्लो करेगा तो क्या होगा, वो पैरेलल रह नहीं जाएंगी, आपस में सब जुड़ जाएंगी। लेकिन जब स्टीप होगा तो क्या होगी, वो सीधे फ्लो करेंगी, और स्टीप जब ये पैरेलल फ्लो करेंगी तो आपका ये Drainage Pattern कहलाता है, Parallel Drainage Pattern कहलाता है, ठीक है। The stream start at what higher elevation and flow down the slope because the slope is uniform, जो हमने देख, देख चुके हैं, ठीक है।
इसका एग्जाम्पल जो है आपका हो जाता है, एक मिनट, ये जो आपका वेस्टर्न घाट होता है कोस्टल प्लेन का, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपकी नदियाँ होती हैं ये आपकी क्या होती हैं, एक दूसरे से पैरेलल फ्लो करती हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं क्या हो, समुद्र में जो है ये आपके पैरेलली जाके क्या हो रही हैं, फॉर्म होके ज्वाइन कर रही हैं, पैरेलली क्या हो रही हैं आपके आ, क्या हो रही हैं, जाके मिल रही हैं। जब आपका ये किसी रीजन में ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ये आपका Parallel Drainage Pattern कहलाता है, ठीक है। तो आई थिंक आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले क्लास में। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो please make sure to like, share and subscribe this channel, ठीक है। अगले क्लास में बेसिकली हम रिवर कैप्चर का जो टॉपिक होता है उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, उसके कुछ टाइप्स भी होते हैं, ठीक है, उसके बारे में भी हम अगले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपको अगले क्लास में, तब तक के लिए हमारे साथ ऐसे बने रहिए, अपनी पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।